तो दोस्तों चलते हैं वीडियो की तरफ। तो आज का हमारा टॉपिक रहेगा हिमाचल प्रदेश भौगोलिक परिचय। तो ये हमारी वीडियो का प्रथम जो CRASH COURSE का प्रथम वीडियो है। तो इसके बाद आपको कंटिन्यू तीस वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर मिलेंगे। तो अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल एच पी जी के ज्ञान को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर साथ में आई रेड कलर की जो सब्सक्राइब का बटन है उसके बाद एक घंटी आएगी, उसको भी आपने प्रेस करना है, जिससे आपको जैसे भी हम अपने यूट्यूब चैनल पर अगली वीडियो अपलोड करेंगे तो उसकी नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर आ जाएगी। तो चलो शुरू करते हैं हिमाचल का शाब्दिक अर्थ। तो हम हिमाचल के शाब्दिक अर्थ को जानेंगे कि आखिरकार हिमाचल को हिमाचल क्यों कहा गया। तो हिमाचल जो राज्य है हमारा, इसका नाम हिमाचल, हिम का अर्थ होता है बर्फ़ और आंचल का अर्थ होता है चादर से, ठीक है। तो हिमाचल का अर्थ हुआ कि ऐसा पर्वत जो बर्फ़ की चादर से ढका हुआ है। तो आप सभी को पता ही हिमाचल प्रदेश के मैप का। तो ये हिमाचल प्रदेश का मैप है और इसमें जो सबसे पहला ज़िला है वो ऊपर से चंबा चला और उसके इस साइड लाहौल स्पीति है। ये ज़िला कांगड़ा है, सेंटर में कुल्लू है और ये किन्नौर ज़िला है। और ये जो तीन ज़िले हैं इसमें से ये ऊना है, ये हमीरपुर है और ये मंडी है। और उसके बाद ये जो ज़िला आपके सामने आता है ये बिलासपुर है और ये शिमला है। और ये जो नेक्स्ट हमारे पास जो है ये सोलन है और ये सिरमौर है। तो इस प्रकार से बारह ज़िले मैंने आपको बता दिए कि कौन सा ज़िला कहाँ पर स्थित है। तो मैक्सिमम मेरे दोस्तों को इस बात का पहले ही पता था, लेकिन जिन दोस्तों को पता नहीं था उन्हें मैं बताता हूँ इस वीडियो में। तो नेक्स्ट हम बात करेंगे कि जो हमारा हिमाचल प्रदेश है, हिमाचल प्रदेश हिमालय की किस पर्वत श्रृंखला में जो है वो स्थित है। तो हिमाचल प्रदेश जो है वो पश्चिम हिमालय पर्वत श्रृंखला में जो है स्थित है। तो इसे मैं आपको मैप के ज़रिए बताता हूँ। तो ये हमारे पास जो है इंडिया का मैप है। तो ये हमारे पास हिमालय पर्वत श्रृंखला है जो इस प्रकार से जो है ये हिमालय पर्वत श्रृंखला है। तो इसे जो है उत्तर का हिमालय पर्वत भी कहा जाता है इस श्रृंखला को। तो तो इसमें जैसा मैंने आपको बताया कि ये हिमालय पर्वत श्रृंखला है, तो इसमें क्या है कि जो हमारा हिमाचल प्रदेश है वो उत्तर दिशा में स्थित है। तो इसी कारण से प्रश्न बनता है कि हिमाचल प्रदेश किस पर्वत श्रृंखला में स्थित है, तो पश्चिम हिमालय पर्वत श्रृंखला, ठीक है। तो पश्चिम की तरफ है, वैसे तो उत्तर में भी पड़ता है, लेकिन उत्तर और पश्चिम दो दोनों साइड में है, तो बेस्ट रहेगा पश्चिम हिमालय पर्वत श्रृंखला। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास जो है ये स्थिति आती है। तो ये स्थिति आपने याद रखनी है कि हिमाचल प्रदेश स्थित है। तो उसके बाद नेक्स्ट हम बात करते हैं कि हिमाचल प्रदेश की कुल प्रादेशिक सीमा। तो हिमाचल प्रदेश की कुल प्रादेशिक जो सीमा है, अर्थात अन्य जो प्रदेश हैं मतलब राज्य, उनके साथ कितनी किलोमीटर सीमा लगती है, तो एक हज़ार एक सौ सत्तर किलोमीटर। उसके बाद आगे हम बात करते हैं कि हिमाचल प्रदेश के जो ज़िले हैं उनका क्षेत्रफल कितना है तथा प्रत्येक ज़िले द्वारा स्पर्श की गई अन्य ज़िलों व राज्यों के साथ सीमा का ब्यौरा। तो दोस्तों बारह ज़िले हैं तो बारह ज़िलों में सबसे पहले हमारे पास ज़िला आता है सबसे बड़ा। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से हमने ये जो है ज़िले लिखे हुए हैं कि किसका सबसे बड़ा है, किसका सबसे छोटा क्षेत्रफल है। तो एरिया में सबसे बड़ा जो है वो लाहौल स्पीति है। तो ये आपने बाकी देख लेने हैं और मैं अपने चैनल पर जल्दी ही जो है वो ट्रिक भी प्रोवाइड करवाऊंगा कि इनको आप याद कैसे रख सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब आपने ज़रूर करना है, जिससे जब भी मैं ट्रिक की वीडियो लाऊंगा तो ट्रिक की वीडियो भी आपको इसी चैनल पर जो है वो आसानी से मिल जाए। तो नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं कि सबसे छोटा जो ज़िला है वो कौन सा है। तो सबसे छोटा ज़िला जो है वो हमीरपुर है। तो हमीरपुर एक हज़ार एक सौ अठारह वर्ग किलोमीटर। तो अगर हम बात करें कि सबसे ज़्यादा जो है वो सीमाएँ किस जो है मतलब जो हमारा ज़िले हैं उसकी मतलब अन्य जो ज़िले हैं उनके साथ सबसे ज़्यादा किस ज़िले की सीमाएँ स्पर्श करती हैं, तो इसमें भी दो ज़िले हैं, एक कांगड़ा और दूसरा जो ज़िला है वो है जो हमारा मंडी है। कांगड़ा और मंडी की छः छः जो है वो मतलब अन्य ज़िलों के साथ सीमा स्पर्श करती हैं। तो और सबसे कम की अगर हम बात करें तो सिरमौर और चंबा, ये दो जो हैं इनकी सबसे कम जो है वो सीमाएँ अन्य ज़िलों से स्पर्श करती हैं। तो उसके बाद ये मैंने ट्रिक बनाई हुई है, परंतु अभी आपको समझ नहीं आएगा। जब मैं नेक्स्ट जो हम ट्रिक से संबंधित एक सीरीज चलाएंगे उसमें आपको ये ट्रिक सभी मिल जाएंगी। जल्दी ही अगर आपका इस वीडियो में को जो है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे और अच्छे लाइक आएंगे और अच्छे कमेंट आएंगे तो जल्दी से मैं नेक्स्ट सीरीज़ आपके लिए ट्रिक की भी प्रोवाइड करवाऊंगा। तो ये आपके ऊपर है कि आप कैसा रिस्पांस इस वीडियो पर देते हैं और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे आपको जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए।
तो उसके बाद ये जो है, जो हमारे ज़िले हैं उनके साथ किन किन जो है अन्य ज़िलों की सीमा स्पर्श करती हैं, तो ये मैंने लिखे हुए हैं और ये आपने पढ़ लेने हैं। तो ये मैं आपको बिल्कुल ट्रिक से याद करवाऊंगा और आपको कोई भी रटने की ज़रूरत नहीं है, तो या तुक्का लगाने की ज़रूरत नहीं है। आपको सब कुछ इस चैनल पर हिमाचल प्रदेश के जो भी हिमाचल प्रदेश में एग्ज़ाम होते हैं उनसे संबंधित आपको इस चैनल पर सारा स्टडी मटेरियल मिलेगा। तो आपने ये ध्यान से पढ़ लेना है कि किस ज़िले से कितनी जो है अन्य ज़िलों की सीमा स्पर्श करती हैं। तो ये मैंने लिख दिया है वैसे, तो आपने ये ध्यान रखना है। उसके बाद मैं आपको जो है हिमाचल प्रदेश का मैप बनाना भी सिखाऊंगा, लेकिन वो अगली वीडियो में सिखाऊंगा। तो अगर आपको सीखना है और अच्छे से याद रखना है तो नेक्स्ट वीडियो पर आपको वो मैप मैं ज़रूर सिखाऊंगा। इसके लिए आपको कमेंट करना है कि आपको कमेंट करके ये बताना है कि आपको एचपी का मैप बनाना सीखना है या नहीं। तो उसके बाद हिमाचल प्रदेश का हम अब मोटे मोटा जो है जीके, मतलब जैसा कि वो आता है कि हिमाचल प्रदेश का क्षेत्रफल कितना है आपको पता होना चाहिए। हिमाचल जो प्रदेश का भारत में जो है क्षेत्रफल में कितना योगदान है, तो ये प्रश्न मैं आपको एक बार रिवाइज करवा देता हूँ। तो सबसे पहला हमारे पास प्रश्न आता है कि हिमाचल प्रदेश का कुल क्षेत्रफल कितना है, तो पचपन हज़ार छः सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर। और सबसे कम जो क्षेत्रफल है वो किस ज़िले का है, आपने कमेंट कर कर बताना है बिना वीडियो को फिर से देखे हुए, क्योंकि आपको ये पता लगना चाहिए कि जो मैं आपको इस वीडियो में पढ़ा रहा हूँ वो आपके समझ आ रहा है या नहीं। यदि आपको याद रहा हो तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। हिमाचल प्रदेश का भारत में जो है क्षेत्रफल में योगदान कितना है, तो एक पॉइंट सात परसेंट। तो भारत के जैसे मान लीजिए भारत का कुल क्षेत्रफल आप सौ प्रतिशत मान लेते हैं, तो हिमाचल का एक पॉइंट सात परसेंट योगदान है। उसके बाद नेक्स्ट हम बात करते हैं हिमाचल प्रदेश का क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में जो है स्थान कितनवा है? तो अठारहवां स्थान है। और हिमाचल प्रदेश की कुल जनसंख्या कितनी है? तो अठासठ लाख छप्पन हज़ार पाँच सौ नौ। तो ये आंकड़े 2011 की जनगणना के हैं, अब 2021 में होगी तो आंकड़े परिवर्तित होंगे। तो हिमाचल प्रदेश का भारत की कुल जनसंख्या में जो है वो कितनवा स्थान है? तो ये है इक्कीसवां स्थान की जो मतलब इक्कीसवां स्थान जो है भारत का जो मतलब हिमाचल प्रदेश की जनसंख्या है वो, वो उसमें हिमाचल का स्थान भारत में है। तो उसके बाद अगर हम इसे प्रतिशत में बदलें तो ज़ीरो पॉइंट फाइव सेवन प्रतिशत। तो उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न हम अगर देखें तो नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है, हिमाचल का संपूर्ण जो राज्य है जिसमें हम केंद्र शासित प्रदेश उनको भी शामिल कर लें तो ये केंद्र शासित प्रदेश अब नौ हो चुके हैं, क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर जो था वो पहले राज्य था, अब इसे केंद्र शासित प्रदेश ये दो बन गए हैं, जम्मू कश्मीर और लद्दाख। तो में जो है कितना स्थान है, मतलब अगर हम केंद्र शासित प्रदेश और राज्यों को जोड़ लें तो बाईसवां स्थान है। उसके बाद नेक्स्ट हम प्रश्न की बात करें तो हिमाचल प्रदेश का गठन कब हुआ? तो 15 अप्रैल 1948 को, और ये तीसरी छोटी बड़ी रियासतों को मिलाकर हिमाचल प्रदेश का गठन हुआ। इसे हम हिस्ट्री का जो टॉपिक आएगा हमारी इस सीरीज में उसमें हम आपको बताएंगे। तो 15 अप्रैल को ही हिमाचल दिवस भी मनाया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न कि 1948 से लेकर उन्नीस सौ इक्यावन तक हिमाचल प्रदेश क्या रहा? तो बात आ रही है कि हिमाचल का जो है मतलब दिवस कब मनाया जाता है, तो 15 अप्रैल। तो उसके बाद जब हिमाचल प्रदेश का गठन हुआ तो ये जो हुआ 15 अप्रैल 1948 को। तो 1948 से लेकर जब गठन हुआ उसके बाद की बात कर रहे हैं हम, तो 1948 से लेकर उन्नीस सौ इक्यावन तक हिमाचल प्रदेश जो था वो एक मुख्य आयुक्त क्षेत्र रहा। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास प्रश्न आता है कि उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर उन्नीस सौ छप्पन तक हिमाचल प्रदेश जो था वो क्या था? तो ग श्रेणी का राज्य था। उसके बाद छप्पन से इक्यावन सॉरी इकहत्तर तक जो है हिमाचल प्रदेश क्या रहा? तो हिमाचल प्रदेश जो है मतलब ये केंद्र शासित प्रदेश के रूप में रहा। तो तीन साल जो है मुख्य आयुक्त के रूप में रहा और ग श्रेणी के राज्य के रूप में पाँच साल रहा और पंद्रह साल केंद्र शासित प्रदेश के रूप में रहा। उसके बाद 25 जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को ये पूर्ण राज्य का इसे दर्जा दिया गया, तो फिर उसके बाद ये पूर्ण राज्य बना। उसके बाद बात करते हैं हम कि हिमाचल प्रदेश जो है वो भारत के कितनवें नंबर का राज्य बना, तो ये अठारहवें नंबर का जो है वो राज्य बना। उसके बाद नेक्स्ट हम बात करते हैं कि हिमाचल प्रदेश में कितनी जो है प्रमुख नदियां हैं, तो हिमाचल प्रदेश की पांच प्रमुख नदियां हैं। इनकी वीडियो भी आपको नेक्स्ट जो हमारा अगला वीडियो जो CRASH COURSE चल रहा है उसका अगला पार्ट आएगा, पार्ट सेकंड, तो उसमें मैं आपको बताऊंगा हिमाचल प्रदेश की संपूर्ण नदियों की जानकारी और ट्रिक भी इससे संबंधित आएंगी। तो मुख्य जो है पांच नदियां हैं और इसकी सहायक नदियां बहुत सारी हैं, जिनके लिए भी मैं आपको एक ट्रिक प्रोवाइड करवाऊंगा। हमारी टीम ने ट्रिक भी तैयार कर दी है, तो ट्रिक को सिर्फ वीडियो में जो है कन्वर्ट करने की देरी है और इस चैनल के साथ जुड़े रहिए, आपको हिमाचल प्रदेश की सारी जानकारी जीके से संबंधित इस चैनल पर मिल जाएगी। तो नेक्स्ट हम हमारे पास प्रश्न आता है, हिमाचल प्रदेश की सबसे लंबी नदी सतलुज है। आपको पता है कि सतलुज हिमाचल प्रदेश की सबसे लंबी नदी है और सबसे छोटी नदी जो है यमुना है। और हिमाचल प्रदेश का जल घनत्व की दृष्टि से जो सबसे बड़ी नदी है वो चिनाब है। हिमाचल प्रदेश के पूर्व में कौन सा जिला आता है? किन्नौर। और उत्तर में जो है चंबा और लाहौल स्पीति और दक्षिण में सिरमौर। और सबसे बड़ा जिला जो है वो कौन है? तो तो सबसे बड़ा हिमाचल प्रदेश का जिला लाहौल स्पीति है। और सबसे छोटा जिले की हम बात करें तो हमीरपुर है। तो ये क्षेत्रफल की दृष्टि से हम बात कर रहे हैं। और सबसे ज़्यादा जो जिलों हैं उनको सीमाएं किस ज़िले से लगती हैं, तो वो आपका आ गया एक कांगड़ा और एक मंडी, छः छः। ठीक है, तो ये ट्रिक हमारी टीम द्वारा बना दी गई है। ये ट्रिक भी आपको जल्दी से हमारे यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगी बिल्कुल विस्तार से, और इनके ऊपर एक एक अलग-अलग से वीडियो आपको उपलब्ध करवाई जाएगी।
तो ये देखिए आप हिमाचल प्रदेश का मैप जो मैंने अपने हाथों से बनाया हुआ है। तो इसे मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में सिखाऊंगा, जो मैंने पहले भी वादा किया हुआ है आपसे। तो इसमें सबसे जो है पूर्व में देखिए इस प्रकार से मैप को बांटा जाता है। तो ये जो है हमारे पास जो पूर्वी, पूर्वी जो है दिशाएं हमारे पास चार हैं, पूर्वी, पश्चिम, पश्चिमी साइड है, उत्तर और दक्षिण। तो जो हमारे पास बात आती है कि पूर्व में कौन सा जिला आता है, तो पूर्व में आपका आता है किन्नौर और पश्चिम जो है उसमें आपका आता है ये कांगड़ा और जो ये आ गए आपके ऊना, हमीरपुर और बिलासपुर। और उसके बाद उत्तर में आपका आता है चंबा और लाहौल स्पीति और दक्षिण में आपका आता है सिरमौर। तो यही जिले मैंने आपको यहाँ बताए हुए हैं लिखकर, तो इनको भी आपने एक बार ध्यान से पढ़ लेना है। उसके बाद हम बात करने वाले हैं कि हिमाचल प्रदेश जो है उसकी जो है अन्य राज्य जो कितने हैं उनसे सीमाएं लगती हैं। तो जो है हमारे पास छः राज्य हैं और ये वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो सबसे पहला आता है हमारे पास चीन, जो हमारा एक देश है, उसका जो है उसके साथ सीमाएं लगती हैं। तो चीन से लगती हैं लाहौल स्पीति और किन्नौर की। उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश से सिरमौर की लगती हैं। और उसके बाद उत्तराखंड है, उत्तराखंड से किन्नौर, सिरमौर और शिमला की, हरियाणा से सोलन और सिरमौर की, और पंजाब से सोलन, बिलासपुर, ऊना, कांगड़ा और चंबा की, और जम्मू एंड कश्मीर से चंबा और कांगड़ा की। सबसे ज़्यादा जो सीमा हिमाचल प्रदेश की जो है किस राज्य से लगती है, तो वो लगती है आपकी पंजाब से। तो ये वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि सबसे ज़्यादा जो है किस राज्य के मतलब जो हिमाचल प्रदेश के ज़िले हैं अर्थात उनकी सीमाएं किस जो है वो राज्य से सबसे ज़्यादा लगती हैं, तो पंजाब हमारे पास सही जो है आता है। तो इसमें जो है आपके पांच जो है डिस्ट्रिक्ट हैं उनकी लगती हैं, सोलन, बिलासपुर, ऊना, कांगड़ा और चंबा की। तो ये भी आपने ध्यान रखना है। तो मैंने आपको बता दिया कि ये जो हमारे पास इंडिया का मैप है तो इसमें पांच जो है हमारे पास राज्य आते हैं। तो ये जो है ये हमारे पास पंजाब है, ये हमारे पास जो है।
हरियाणा है और उसके बाद ये हमारे पास अपना राज्य हिमाचल है और ये हमारे पास उत्तराखंड है। तो और ये हमारे पास उत्तर प्रदेश है और ये हमारे पास जम्मू एंड कश्मीर है। तो सबसे ज़्यादा किस ये जी मतलब जो राज्य है उसके साथ लगती हैं हमारे हिमाचल प्रदेश के ज़िले, तो पंजाब। तो पंजाब आपको मैं ये बता देता हूँ कि पंजाब कहाँ है। तो पंजाब हमारे पास ये जो है ये पंजाब है, ठीक है। तो पंजाब जो हमारे पास राज्य है उसकी सबसे ज़्यादा हमारे हिमाचल प्रदेश की जो है ज़िलों की सीमाएँ लगती हैं। तो उसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट आता है हमारे पास हिमाचल प्रदेश की पर्वत श्रृंखलाएँ। बात आती है कि हिमाचल प्रदेश कितनी पर्वत श्रृंखलाओं में बंटा हुआ है। तो हिमाचल प्रदेश जो है तीन पर्वत श्रृंखलाओं में बंटा हुआ है। तो ये आपके लिए CRESH COURSE समझ लीजिए आप। तो इसमें आपको मैं मोटा मोटा बताऊंगा, लेकिन इतना बताऊंगा जो आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको बिल्कुल एग्जैक्ट बताऊंगा, इससे बाहर कुछ नहीं आएगा। तो सबसे पहली जो है हमारे पास आती है निम्न पर्वत श्रृंखला, उसके बाद आती है मध्य पर्वत श्रृंखला और उसके बाद आती है उच्च पर्वत श्रृंखला। तो जो हमारे पास निम्न पर्वत श्रृंखला है उसकी जो ऊंचाई है वो है 350 मीटर से लेकर 1500 मीटर तक। और उसके बाद मध्य पर्वत श्रृंखला आती है, उसकी है 1500 मीटर से लेकर 4500 मीटर तक। और उसके बाद आती है उच्च पर्वत श्रृंखला, उसकी है 4500 से 7000 मीटर तक। तो ये तो आपकी आ गई तीन पर्वत श्रृंखलाएं। तो उसके बाद मैं अगर बात करूं कि आपको समझ आनी चाहिए चीज़ कि हिमाचल प्रदेश की पर्वत श्रृंखलाएं होती क्या हैं। तो हिमाचल प्रदेश के ये मैंने एक इमेज की जो है सहायता से आपको बता रहा हूँ। तो ये देखिए आप इमेज को। तो जो आपको इस प्रकार से पर्वत दिखाई दे रहे हैं, तो ये इन पर्वत की बात हो रही है कि मतलब किस ज़िले में किस प्रकार के जो हैं पर्वत की हाइट है किसमें, तो ये मैं आपको बताऊंगा अब। तो सबसे पहले हम बात करते हैं हिमाचल प्रदेश के पर्वत श्रृंखलाओं में।
निम्न पर्वत श्रृंखला की। तो निम्न पर्वत श्रृंखलाओं की हम अगर बात करें तो निम्न पर्वत श्रृंखलाओं में हमारे पास सात जो है जिले आते हैं। तो मतलब जिसकी, जिसमें जो पर्वत हैं उनकी हाइट 350 मीटर से लेकर 1500 मीटर तक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं निम्न पर्वत श्रृंखलाओं को अन्य किस नाम से जाना जाता है, तो शिवालिक पर्वत के नाम से भी इसे जाना जाता है। और शिवालिक का अर्थ होता है शिव की जटाएं। और समुद्र तल से इसकी जो हाइट है वो है 350 मीटर से लेकर 1500 मीटर तक, अर्थात साढ़े तीन सौ मीटर से लेकर 1500 मीटर तक। उसके बाद हम बात करते हैं कि जो निम्न पर्वत श्रृंखला है या शिवालिक पर्वत श्रृंखला है तो उसकी जो हाइट है वो आपको मैंने बता दी 1500 मीटर तक है इसकी औसतन हाइट। तो इसमें जो है औसतन वर्षा कितनी होती है, अर्थात इस एरिया में वर्षा का औसतन कितना है, तो 1500 से 1800 मिलीमीटर तक यहाँ पर वर्षा होती है। और इसे जो है शिवालिक पर्वत आपसे पूछ ले, निम्न पर्वत श्रृंखला पूछ ले या मोनांक पर्वत श्रृंखला पूछ ले, या आप एक ही नाम है। तो शिवालिक पर्वत श्रृंखला को मोनांक पर्वत श्रृंखला भी कहा जाता है। शिवालिक पर्वत श्रेणी में आने वाले जिले जो हैं, तो आगे हम बात करें तो आगे शिवालिक जो पर्वत श्रेणी है उसमें मैंने आपको पहले भी बताया है कि जो है सात जिले आते हैं, तो वह है जो सिरमौर, सोलन, बिलासपुर, ऊना, हमीरपुर, मंडी और कांगड़ा। शिवालिक पर्वत जो श्रेणी है इसके अंतर्गत आने वाले क्षेत्रों में बोई जाने वाली मुख्य जो फसलें हैं वो है गेहूं, मक्की, धान, गन्ना और अदरक। और शिवालिक पर्वत श्रेणी के अंतर्गत आने वाले क्षेत्रों में पाए जाने वाले मुख्य वृक्ष जो हैं वो खैर, कचनार, आम, शीशम, तूत, साल, बांस आदि के जो है वृक्ष पाए जाते हैं। उसके बाद हम नेक्स्ट बात करते हैं कि मध्य पर्वत श्रृंखला। तो मध्य पर्वत श्रृंखला जो है उसमें आपके कौन-कौन से जो हैं वो आते हैं। तो मध्य पर्वत श्रृंखला के अंतर्गत जो है सिरमौर का नाहन और पंचाद और मंडी के करसोग और चियोट और चंबा के चुराह और कांगड़ा के जो है वो आते हैं आपके पालमपुर तहसील। तो मध्य पर्वत श्रेणी के अंतर्गत आने वाले भी छः जिले हैं और निम्न पर्वत श्रृंखला में या श्रेणी में सात आते हैं। तो मध्य पर्वत श्रृंखला की समुद्र तल से जो हाइट है वो है ऊंचाई 1500 मीटर से लेकर 4500 मीटर तक। उसके बाद अगर हम नेक्स्ट बात करें कि मध्य पर्वत श्रृंखला के अंतर्गत जो है वो किस प्रकार के वृक्ष पाए जाते हैं, तो अखरोट, सेब और देवदार के। और इसके बाद नेक्स्ट हमारे पास आता है कि धौलाधार पर्वत श्रृंखला मुख्यतः किस क्षेत्र में आती है, तो कांगड़ा में आती है। और धौलाधार पर्वत श्रृंखला को अन्य नाम जाना जाता है तो मौलांक पर्वत। और जो हम मैंने पहले आपको बताया कि शिवालिक पर्वत श्रृंखला को उसे मैनांक पर्वत, ठीक है, उसमें ना लगता है और इसमें ला लगता है, ठीक है। तो अब हम आगे बात करते हैं कि हिमाचल प्रदेश जो है उसमें पीर पंजाल पर्वत श्रृंखला भी आती है, तो ये जिला चंबा में पाई जाती है। उसके बाद यदि हम बात करें उच्च पर्वत श्रृंखला की, तो उच्च पर्वत श्रृंखला जो है इसे अन्य जो है नाम से जाना जाता है अल्पाइन क्षेत्र या बृहत हिमालय। तो उच्च पर्वत श्रृंखला के अंतर्गत जो आते हैं जिले, तो चंबा का पांगी, लाहौल स्पीति और किन्नौर, तीन जिले आते हैं, चंबा, लाहौल स्पीति और किन्नौर। तो उच्च पर्वत श्रृंखला की अगर हम बात करें तो समुद्र तल से इसकी ऊंचाई है पैंतालीस सौ से लेकर सात हज़ार मीटर तक की। उसके बाद अन्य जो महत्वपूर्ण प्रश्न हमारे पास आते हैं तो वो है हिमाचल जो बृहत हिमालय या अल्पाइन क्षेत्र में कौन सी पर्वत श्रृंखला आती है, तो जास्कर पर्वत श्रृंखला। और मध्य हिमालय पर्वत श्रृंखला में धौलाधार और पीर पंजाल, तो धौलाधार कांगड़ा में और पीर पंजाल चंबा में। जास्कर पर्वत श्रृंखला हिमाचल प्रदेश को किससे अलग करती है, तो तिब्बत से, ठीक है। और हिमाचल प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी सिल्ला जो किन्नौर में है और हाइट है इसकी सात हज़ार पच्चीस मीटर। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है, हिमाचल प्रदेश जो है वो किसमें स्थित है, तो पश्चिम हिमालय। और अगर हम बात करें तो मध्य जो हमारा पर्वत श्रेणी है उसमें ये ज़िले आते हैं, आपको बताया मैंने छः ज़िले, तो छः ज़िले कौन कौन से हैं, तो ये हमारे पास आता है चंबा, ये हमारे पास आता है कांगड़ा और ये हमारे पास आता है जो हमारा मंडी है, और ये हमारे पास आता है सोलन, और ये आता है सिरमौर, और ये आता है हमारे पास शिमला। तो ये छः ज़िले आते हैं। उसके बाद अगर हम बात करें कि जो हमारी उच्च पर्वत श्रृंखला, बाह्य पर्वत श्रृंखला और अल्पाइन क्षेत्र है, तो उसमें मैंने आपको तीन बताए, लेकिन आपने दो मुख्य याद रखने हैं, लाहौल स्पीति और किन्नौर। तो ये जो ज़िले हैं ये वेरी इंपॉर्टेंट हैं, तो ये आपने दो ज़िले याद रखने हैं। और हाँ, यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो, यही हम इस CRASH COURSE के पहले लेक्चर को समाप्त करते हैं। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें कि आपको कहाँ कमी लगी, और आपको अगर किसी जो प्रश्न में कोई सवाल है, दिक्कत है, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे आपको हमारी अगली नई नई जो ट्रिक से संबंधित और ये जो हमारा CRASH COURSE चल रहा है उससे संबंधित जो वीडियो आएंगी उसकी नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर ऑटोमेटिक मिल जाए। जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल।